कौनसे स्टोक में इन्वेस्टर ने ज्याधा कमाया 1-1-2014 को स्टोक प्राइस थी 1-1-2020 को स्टोक प्राइस थी 23 मार्च 2020 को जब निफ्टी लोईस्ट प्राइस थी और करन्ट प्राइस है 1-1-2014 के दिन एक लाग रुपए दोनों स्टोक में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद इस इन्वेस्टमन की वेल्यू हो गई मार्च 2020 में इन्वेस्टमन की वेल्यू हो गई और करन्ट वेल्यू है यही फिगर्स चार्ट में देखते हैं यही एक लाग रुपए की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स डिपोजिट की होती तो आज उसकी वेल्यू हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का रिटन दिया दोनों स्टोक्स ने कितने परसंटेज का रिटन दिया विनर है आज अगर किसी को एक लाग रुपए इंवेस्ट करने है तो वो क्या करे दोनों में से किसी स्टोक में इंवेस्ट करे Nifty 50 स्टोक में इंवेस्ट करे या FD में करे दोनों शेर के और Nifty के एन्योलाइज रिटन परसंटेज हमने देखे वही रिटन परसंटेज अगर बविश में भी कंटिनी होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा आए देखते हैं झाल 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 Thank you.